आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है कि ऊंचाई 60 मीटर की मीनार की चोटी से एक पिंड को वेग 20 मीटर प्रति सेकंड ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका जाता है। यानी कि एक एक मीनार बना लेते हैं हम इस प्रकार से। ठीक है, ये मीनार हमारी 60 मीटर ऊँची है। ठीक है, इस मीनार की ऊंचाई कितनी है? 60 मीटर। और यहाँ से एक पिंड को यू दिया जाता है ऊपर की ओर 20 मीटर प्रति सेकंड का। तो इसकी यदि g बराबर 10 मीटर प्रति सेकंड है तो हमें बताना है गति के उच्चतम बिंदु पर पिंड का वेग तथा त्वरण क्या होगा। तो आइए हल करते हैं इस प्रश्न को। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसकी गति होगी किस प्रकार। इसकी गति इस प्रकार होगी कि जो कण, जो पिंड होगा वो पिंड इस प्रकार से ऊपर की ओर जाएगा, यानी कि ऊपर हम वेग दे रहे हैं तो ऊपर की ओर जाएगा। इस पे जो गुरुत्वरण है, गुरुत्वीय त्वरण, वो जी है नीचे की ओर। तो होगा क्या कि इस पे का जो वेग का मान है वो धीरे धीरे कम होता जाएगा और एक भी ऐसा बिंदु आएगा जिस बिंदु पर इसका वेग का मान ऊपर इधर शून्य हो जाएगा, यानी v बराबर जीरो हो जाएगा। फिर ये वापस नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, नीचे जाएगा और नीचे जाकर फिर धरती तल से टकरा जाएगा। तो अगर हम उच्चतम बिंदु पर त्वरण पूछे तो उच्चतम बिंदु पर जो त्वरण होगा वो जी के बराबर होगा, यानी कि उच्चतम बिंदु पर त्वरण वो इसलिए क्योंकि आसमान में प्रत्येक बिंदु, यानी कि आसमान में कोई सा भी पिंड हो, किसी भी प्रकार की वस्तु हो, उस पर जो त्वरण होता है वो सदैव जी के बराबर होता है। यानी कि इस पर त्वरण ए बराबर ए का मान होगा जी, जो कि है नीचे की ओर। तो हमने त्वरण के बारे में तो बता दिया जो कि जी के बराबर है। अब हम क्या निकालते हैं, वेग निकालते हैं। ठीक है, उच्चतम बिंदु पर वेग है, हम, हमने जैसा कि लिखा है शून्य लिखा है, वो इसलिए क्योंकि जैसा जैसे ऊपर जाएगा वैसे वैसे इसका वेग क्या होगा, कम होता जाएगा, क्योंकि क्योंकि ये ऊपर की ओर गति कर रहा है, यानी कि गति ऊपर की ओर कर रहा है। लेकिन इस पर जो त्वरण है, यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा इस पे जो एक, इस पे एक बल लगेगा नीचे की ओर, तो इस पे इसको एक बल नीचे की ओर खींच रहा है और ये ऊपर जा रही है। तो होगा क्या कि इस बल की वजह से इसका वेग धीरे धीरे कम होने लगेगा और इसका वेग धीरे धीरे कम होने लगेगा तो एक बिंदु ऐसा आएगा जिस बिंदु पर इसका वेग शून्य हो जाएगा, यानी कि जिस बिंदु पर वेग शून्य होगा, बिंदु पर वेग शून्य होगा, वह उच्चतम बिंदु होगा। वह कैसा होगा? उच्चतम बिंदु होगा, यानी कि इस गति का जो उच्चतम बिंदु है वो यही होगा। इसके बाद क्या होगा? इसके बाद चूंकि वेग तो शून्य हो गया, लेकिन त्वरण इस वस्तु पर लग रहा है, तो फिर वस्तु इस त्वरण के प्रभाव में गति करेगी, यानी कि जो गुरुत्वीय बल लग रहा है उस गुरुत्वीय बल के कारण त्वरण है जी, और उसी के प्रभाव में फिर वस्तु गति करेगी। तो हम कह सकते हैं कि उच्चतम बिंदु पर पिंड का वेग v बराबर शून्य होता है और g और त्वरण होता है g जो कि है नीचे की ओर। तो इस प्रकार हमारा प्रश्न हल हुआ।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।